हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं समसामयिकी घटना चक्र दिसंबर महीने की मैगजीन। इसमें नवंबर और अक्टूबर और नवंबर के सारी न्यूज़ इसमें दी गई हैं, सारे सब कुछ कवर है इसमें। अक्टूबर नवंबर के करंट अफेयर सब कुछ कवर है। और इसकी देखिए कवर पेज पे क्या दिखाया गया है, ease of doing business report 2018। Ease of doing business report 2018 में इंडिया की रैंक कितनी है? 100। और ease of doing business report 2017 में इंडिया की रैंक 130 थी, अब हो गई है 100। और ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, जो ease of doing business report कौन जारी करता है? विश्व बैंक जारी करता है। तो आइए इसमें देखते हैं सारी न्यूज़ जो है अक्टूबर और नवंबर महीने की सारी न्यूज़ इसमें कवर है, सब देखते हैं। इससे बाहर शायद ही कुछ आएगा, इससे सब कुछ कवर हो जाएगा, अक्टूबर नवंबर का पूरा कवर हो जाएगा। तो आइए देखते हैं, पहला है इसमें किस तिथि को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में प्रथम अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान ए आई आई ए राष्ट्र को समर्पित किया? यह है 17 अक्टूबर 2017 को। अभी हाल ही में किसी एग्जाम में ये पूछा था कि, कि अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ पे स्थापित किया गया। पहला अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ पे स्थापित किया? तो नई दिल्ली में। अगला देखते हैं, 16 अक्टूबर 2017 को केंद्रीय रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने परियोजना 28 के तहत निर्मित कमोर्ता श्रेणी के कौन से पनडुब्बी रोधी युद्धपोत को भारतीय नौसेना में शामिल किया? तो भारतीय नौसेना में रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने आईएनएस किल्टान को शामिल किया। किल्टान एक द्वीप है लक्षद्वीप के अंदर। तो आइए अगला देखते हैं, 13 से 16 अक्टूबर 2017 के मध्य तीसरे भारतीय अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2017 आईआईएसएफ 2017 का आयोजन कहाँ पे किया गया? तो यह बहुत इंपॉर्टेंट, ये चेन्नई में। भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2017 का आयोजन कहाँ किया गया? चेन्नई में। ऐसे ही पूछा जाएगा, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2017 का आयोजन चेन्नई में। अगला देखते हैं, 13 अक्टूबर 2017 को केंद्रीय संचार राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार मनोज सिन्हा ने ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को किफायती जीवन बीमा सेवाएं प्रदान करने के लिए किस योजना का शुभारंभ किया? संपूर्ण बीमा ग्राम योजना। केंद्रीय संचार मंत्री मनोज सिन्हा ने ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए जीवन बीमा सेवाएं प्रदान करने के लिए किस योजना की शुरुआत की? तो ये है संपूर्ण बीमा ग्राम योजना, ये गांव वालों के लिए चलाया गया है बीमा योजना। आइए अगला देखते हैं, 16 अक्टूबर 2017 को विश्व खाद्य दिवस के अवसर पर भारत के किन तीन जिलों में जीरो हंगर प्रोग्राम शुरू किया गया?
तो ये तीन जिले कौन से हैं? ये है पहला है गोरखपुर, किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। कोरापुट कहाँ है? उड़ीसा में। ठाणे महाराष्ट्र में। तो एक क्वेश्चन इसमें ये भी बनता है, विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 16 अक्टूबर को। इसी अवसर पर भारत के तीन जिले जो है जीरो हंगर प्रोग्राम शुरू किए हैं। तो इसमें है गोरखपुर उत्तर प्रदेश, कोरापुट उड़ीसा, ठाणे महाराष्ट्र में। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं तेरह से 26 अक्टूबर 2017 के मध्य भारत श्रीलंका संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास पुणे महाराष्ट्र में संपन्न हुआ। इस संयुक्त सैन्य अभ्यास का नाम क्या है? मित्र शक्ति 2017। ये भी पूछा जाएगा, भारत श्रीलंका संयुक्त सैन्य प्रशिक्षण अभ्यास कहाँ पे किया गया? तो ये पुणे महाराष्ट्र में। और इस सैन्य अभ्यास का नाम क्या था? मित्र शक्ति 2017। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, भारतीय मानक ब्यूरो BIS अधिनियम 2016 कब से लागू हुआ? ये 12 अक्टूबर 2017 से लागू हुआ। बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय मानक ब्यूरो अधिनियम 2016 कब से लागू हुआ? 12 अक्टूबर 2017 से। अगला देखते हैं, 12 अक्टूबर 2017 को किस दूरसंचार कंपनी ने टाटा टेली सर्विसेज लिमिटेड के अधिग्रहण की घोषणा की? 12 अक्टूबर 2017 को किस दूरसंचार कंपनी ने टाटा टेली सर्विसेज लिमिटेड के अधिग्रहण की घोषणा की? तो ये Airtel company, Bharti Airtel limited ने टाटा टेली सर्विसेज लिमिटेड का अधिग्रहण कर लिया। आगे देखते हैं, 8 से 15 अक्टूबर 2017 के मध्य संपन्न टेनिस प्रतियोगिता शंघाई रोलेक्स मास्टर के पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? तो ये रोजर फेडरर। और रोजर फेडरर रहने वाले कहाँ के हैं? स्विट्जरलैंड के। तो ये कैसे पूछा जाएगा? शंघाई रोलेक्स मास्टर पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? तो ये रोजर फेडरर। अगला देखते हैं, 10 से 12 अक्टूबर 2017 के मध्य संपन्न साइकिलिंग प्रतियोगिता ट्रैक एशिया कप 2017 में कौन सा देश पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा? तो ये है भारत। एशिया में साइकिलिंग प्रतियोगिता 2017 एशिया कप साइकिलिंग में टॉप में पदक तालिका में सबसे शीर्ष पर कौन था? भारत। अगला देखते हैं, विश्व अर्थराइटिस दिवस कब मनाया जाता है? ये 12 अक्टूबर को। विश्व अर्थराइटिस दिवस कब मनाया जाता है? 12 अक्टूबर को। अगला देखते हैं, अंतरराष्ट्रीय बालिका दिवस 2017 का मुख्य विषय क्या था? इसका मुख्य विषय था बालिकाओं का सशक्तिकरण संकट काल के पहले, दौरान और उसके बाद। ये अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? 11 अक्टूबर को। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। और इसका थीम क्या था? अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2017 का थीम थीम क्या था? बालिकाओं का सशक्तिकरण संकट काल संकट काल के पहले, इसके दौरान और उसके बाद। और इसी के साथ 11 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। 12 अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व अर्थराइटिस दिवस। ये इस थोड़ा कोरिलेट करके याद करेंगे तो याद हो जाएगा। आगे देखते हैं। अगला है 27 सितंबर से 17 अक्टूबर 2017 के मध्य वित्तीय सेवाएं विभाग वित्त मंत्रालय द्वारा देश के विभिन्न भागों में किस अभियान का शुभारंभ किया गया? तो यह है मुद्रा प्रचार अभियान, मुद्रा प्रमोशन कैंपेन। 27 सितंबर से 17 अक्टूबर 2017 के मध्य वित्तीय सेवाएं विभाग वित्त मंत्रालय द्वारा देश के विभिन्न भागों में किस अभियान का शुभारंभ किया गया? वित्तीय सेवाएं जो है 27 अक्टूबर से 27 सितंबर से 18 अक्टूबर तक देश भर में चलाया गया। तो इसका नाम क्या था? मुद्रा प्रचार अभियान। अगला देखते हैं, 11 अक्टूबर 2017 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उत्तर प्रदेश परिवहन निगम की कौन सी बस सेवा का शुभारंभ किया? तो इसका नाम है संकल्प सेवा। संकल्प सेवा की शुरुआत जो है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 11 अक्टूबर 2017 से किया। अगला देखते हैं, 11 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों पर मंत्रिमंडलीय समिति ने स्किल इंडिया मिशन को बढ़ावा देने के लिए विश्व बैंक द्वारा समर्पित किन योजनाओं को मंजूरी प्रदान की? तो यह है संकल्प। 11 अक्टूबर 2017 को 11 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों पर मंत्रिमंडलीय समिति ने स्किल इंडिया मिशन को बढ़ावा देने के लिए विश्व बैंक द्वारा समर्पित किन योजनाओं को मंजूरी दी? तो संकल्प। और संकल्प की फुल फॉर्म क्या है? Skill acquisition and knowledge awareness of livelihood promotion और स्ट्राइव। ये विश्व बैंक द्वारा समर्पित दो योजनाएं हैं, एक है संकल्प, एक है स्ट्राइव। और संकल्प की क्या फुल फॉर्म है? Skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion. और स्ट्राइव क्या है? Skill strengthening for industrial value enhancement.
यह है 11 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों पर मंत्रिमंडलीय समिति ने स्किल इंडिया मिशन को बढ़ावा देने के लिए विश्व बैंक द्वारा समर्पित समर्थित किन योजनाओं की मंजूरी दी? तो यह है संकल्प और स्ट्राइव। ऐसी पूछा जाएगा कि स्किल इंडिया मिशन को बढ़ावा देने के लिए विश्व बैंक द्वारा समर्पित समर, समर्थित योजनाएं कौन सी हैं? एक संकल्प है, एक स्ट्राइव है। आगे देखते हैं, 11 अक्टूबर 2017 को केंद्र सरकार ने पुणे स्थित फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया? तो ये अनुपम खेर को। और ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, फिल्म एवं टेलीविजन संस्थान एफ टी I I कहाँ पर स्थित है? तो ये पुणे महाराष्ट्र में है। और इसका जो आ, आ, वो बनाया गया है अध्यक्ष, नया अध्यक्ष बनाया गया है, ये अनुपम खेर को बनाया गया है। आइए देखते हैं अगला, 11 अक्टूबर 2017 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किसका दर्जा गैर सरकारी संगठन से परिवर्तित परिवर्तित कर अंतः सरकारी संगठन करने को मंजूरी प्रदान की गई? तो ये है 11 अक्टूबर 2017 को केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा किसका दर्जा गैर सरकारी संगठन से परिवर्तित कर अंतः सरकारी संगठन करने की मंजूरी प्रदान की गई? International Association of Marine Aids to Navigation and Lighthouse Authorities I A L A. तो ये पहले जो है क्या थी? ये थी पहले गैर सरकारी संगठन था, अब ये हो गया है सरकारी संगठन। इसका नाम क्या है? I A L A, International Association of Marine Aids to Navigation and Lighthouse Authorities. आइए अगला देखते हैं, 10 अक्टूबर 2017 को किस राज्य के मंत्रिमंडल द्वारा जलवायु परिवर्तन अनुकूलन नीति को मंजूरी दी गई? तो ये महाराष्ट्र सरकार द्वारा। किस राज्य सरकार द्वारा जलवायु परिवर्तन अनुकूलन नीति को मंजूरी दी दी गई? तो ये है महाराष्ट्र सरकार द्वारा। अगला देखते हैं, 10 अक्टूबर 2017 को फीफा ने किस देश के फुटबॉल संघ को निलंबित कर दिया? ये पाकिस्तान को। ये बहुत न्यूज में था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फीफा ने किस देश के फुटबॉल संघ को निलंबित किया है? तो पाकिस्तान के। अगला देते हैं, विश्व मानक दिवस 2017 का मुख्य विषय क्या था? विश्व मानक दिवस 2017 का मुख्य विषय क्या था? मानक शहरों को स्मार्ट बना देना, मानक शहरों को स्मार्ट बना देना। और विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? 14 अक्टूबर को। और इसका थीम क्या था? मानक शहरों को स्मार्ट बना देना है, स्टैंडर्ड्स मेक सिटीज स्मार्टर। आगे देखते हैं, आगे है 9 से 11 नवंबर 2017 के मध्य प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन और प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन और प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ किया गया? ये दुबई में, संयुक्त अरब अमीरात, दुबई में किया गया। संयुक्त किस देश में है दुबई? संयुक्त अरब अमीरात में। प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आयुष सम्मेलन और प्रदर्शनी कहाँ आयोजित की? दुबई में। दुबई कहाँ है? संयुक्त अरब अमीरात में। अगला देखते हैं, 10 से 11 अक्टूबर 2017 के मध्य नई दिल्ली में आयोजित तीसरे अंतर्राष्ट्रीय योग सम्मेलन का मुख्य विषय क्या था? इंपॉर्टेंट है, स्वस्थ जीवन के लिए योग। और ये जो है अंतर्राष्ट्रीय योग सम्मेलन कब मनाया जाता है? 21 अक्टूबर को मनाया जाता है। और इसका 2017 का थीम क्या था? स्वस्थ जीवन के लिए योग। 21 जून को मनाया जाता है, 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग सम्मेलन आयोजित हुआ था दिल्ली में। इसका थीम था स्वस्थ जीवन के लिए योग और ये मनाया जाता है 21 जून को। अगला है 6 से 8 अक्टूबर 2017 के मध्य आसियान भारत संगीत महोत्सव के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये पुराना किला नई दिल्ली में, बहुत इंपॉर्टेंट है। आसियान भारत संगीत महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? पुराना किला नई दिल्ली में। अगला देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सघन मिशन इंद्रधनुष का शुभारंभ वडनगर गुजरात में किया। ये कब किया? 8 अक्टूबर 2017 को। डेट पूछ आजकल एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सघन मिशन इंद्रधनुष का शुभारंभ वडनगर गुजरात में कब किया? 8 अक्टूबर 2017 को। अगला देखते हैं, 7 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के किस जिले में देश का पहला राष्ट्रीय मरीन पुलिस अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने की घोषणा की? ये देवभूमि द्वारका में, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। पहला राष्ट्रीय मरीन पुलिस अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान किस राज्य में स्थापित हुआ है? तो गुजरात में। और गुजरात में कहाँ? देवभूमि द्वारका में। देवभूमि द्वारका जो है गुजरात का एक जिला है, वहाँ पे जो है पहला राष्ट्रीय मरीन पुलिस अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान स्थापित करने की घोषणा की गई है। अब आइए देखते हैं, 6 अक्टूबर 2017 को चौदहवां भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में। चौदहवां भारतीय यूरोपीय संघ शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो नई दिल्ली में।
अगला देखते हैं 6 अक्टूबर 2017 को ब्रिक्स थीम पर आधारित सबवे ट्रेन की शुरुआत किस देश द्वारा की गई? तो ये है चीन द्वारा। 6 अक्टूबर 2017 को ब्रिक्स थीम पर आधारित सबवे ट्रेन की शुरुआत किस देश द्वारा की गई? तो ये है चीन द्वारा। आगे देखते हैं। अगला है 5 अक्टूबर 2017 को प्रतिष्ठित पत्रिका फोर्ब्स द्वारा जारी इंडिया रिच लिस्ट 2017 की सूची में शीर्ष तीन स्थानों पर क्रमशः कौन है? तो ये है, पहले है मुकेश अंबानी, दूसरे हैं अजीज प्रेम जी और तीसरा है हिंदुजा परिवार। अभी फोर्ब्स द्वारा जारी इंडिया रिच लिस्ट 2016 2017 फोर्ब्स द्वारा जो है इंडिया रिच लिस्ट 2017 जारी की गई। इसमें तीन शीर्ष पे कौन है? पहला है मुकेश अंबानी है, दूसरे है अजीम प्रेम जी हैं और तीसरा जो है हिंदुजा परिवार। आइए अगला देखते हैं। 5 अक्टूबर 2017 को इसरो ने भारत के किस राज्य में अनुसंधान केंद्र स्थापित करने की घोषणा की? 5 अक्टूबर 2017 को इसरो ने भारत के किस राज्य में अनुसंधान केंद्र स्थापित करने की घोषणा की? तो ये असम राज्य के गुवाहाटी में गुवाहाटी में और गुवाहाटी कहाँ? असम। अगला देखते हैं, देश का पहला गौ अभयारण्य कामधेनु गौ अभयारण्य किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश में। देश का पहला गौ अभयारण्य किस देश में स्थापित किया गया? तो ये मध्य प्रदेश में। अगला देखते हैं, 5 अक्टूबर 2017 को भारत सरकार ने बंगलुरु मेट्रो रेल परियोजना चरण दो हेतु किसके साथ 300 मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो ये है यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ। भारत सरकार ने बेंगलुरु मेट्रो रेल परियोजना के चरण दो हेतु किसके साथ 300 मिलियन यूरो के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ। भारत, यही है, भारत सरकार और यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक के साथ एक करार हुआ है। इसमें जो है 300 मिलियन यूरो के ऋण पर समझौता हुआ है बेंगलुरु मेट्रो रेल परियोजना के चरण दो के लिए। आइए अगला देखते हैं, 5 अक्टूबर 2017 को पर्यटन पर्व का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? तो ये है नई दिल्ली स्थित हुमायूं के मकबरे पर। बहुत इंपॉर्टेंट है। 5 अक्टूबर 2017 को पर्यटन पर्व का उद्घाटन किस स्थान पर किया गया? ये है नई दिल्ली स्थित हुमायूं के मकबरे पर, पर्यटन पर। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए।
ध्यान से। अगला देखते हैं, 4 अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के साथ प्रत्यर्पण संधि पर हस्ताक्षर एवं उसके अनुसमर्थन को मंजूरी प्रदान की? तो यह है लिथुआनिया के साथ। प्रधानमंत्री मोदी की अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश के साथ प्रत्यर्पण संधि एवं हस्ताक्षर उसके अनुसमर्थन को मंजूरी प्रदान की? तो ये है लिथुआनिया के साथ। यही यही पूछा जाएगा प्रत्यर्पण संधि भारत किस देश के साथ की? तो यह है लिथुआनिया। अगला देखते हैं, वर्ष 2017 का नोबल शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो ये प्रदान किया गया है आईकैन को, international campaign to abolish nuclear weapons. ये है बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2017 का नोबल शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो आईकैन को। आईकैन के फुल फॉर्म क्या है? International campaign to abolish nuclear weapons. आइए अगला देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट सब है। मैन बुकर प्राइज 2017 किसे प्रदान किया गया? तो ये है जॉर्ज सैंडर्स को। जॉर्ज सैंडर्स मैन बुकर पुरस्कार 2017 किसे दिया गया? ये जॉर्ज सैंडर्स, ये कहाँ के हैं? यूएसए के हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका के हैं। और इनकी किस उपन्यास के लिए इनको मैन बुकर प्राइज दिया गया है? Lincoln in the Bardo, Lincoln in the Bardo. Man Booker Prize 2017 बहुत इंपॉर्टेंट है, जान जॉर्ज सैंडर्स को दिया गया है। इनकी किस उपन्यास के लिए? लिंकन इन the बार्डो, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये, ये जो था नोबल शांति पुरस्कार आईकैन को दिया गया है, international campaign to abolish nuclear weapons. Man Booker Prize किसे दिया गया है? जॉर्ज सैंडर्स को। किस उपन्यास के लिए? लिंकन इन the बार्डो। अगला देखते हैं, अक्टूबर 2017 में जारी दुनिया के सबसे मूल्यवान राष्ट्र ब्रांडों की वार्षिक रिपोर्ट राष्ट्र ब्रांड 2017 में पहले स्थान पर अमेरिका है। भारत का कौन सा स्थान है? भारत का स्थान है आठवां। राष्ट्रीय ब्रांड 2017 में भारत का कौन सा स्थान है? आठवां। और पहला स्थान किसका है? अमेरिका का। अगला देखते हैं, वैश्विक भुखमरी सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये जारी किया जाता है I F P R I के द्वारा, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान। बहुत इंपॉर्टेंट है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? ये जारी किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान। अगला देखते हैं, वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2017 में भारत की रैंक कितनी है? सौ, सौवीं रैंक पे है भारत। और इस ये किसके द्वारा जारी किया जाता है भुखमरी सूच भुखमरी सूचकांक? अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान। अगला देखते हैं, अक्टूबर 2017 में यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ये निशा देसाई बिस्वाल को, निशा देसाई बिस्वाल को यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? निशा देसाई बिस्वाल को। अगला देखते हैं, तीन अक्टूबर 2017 को विश्व स्वास्थ्य संगठन का उप महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का उप महानिदेशक 2017 में किसे नियुक्त किया गया? डॉक्टर सौम्या स्वामीनाथन, ये इंडिया के हैं। अगला देखते हैं, तीन अक्टूबर 2017 को विश्व बैंक द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2017 में वैश्विक धन प्रेषण के मामले में शीर्ष तीन देश कौन से हैं? विश्व बैंक द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2017 में वैश्विक धन प्रेषण के मामले में शीर्ष तीन देश कौन से हैं? भारत है पहले स्थान पे, चीन है, फिर फिलीपींस है। वैश्विक धन प्रेषण ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? विश्व बैंक द्वारा। इसमें फर्स्ट थ्री कंट्रीज कौन सी हैं? भारत है, चीन है और फिलीपींस है। अगला देखते हैं, तीन अक्टूबर 2017 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स की आधारशिला रखी? तो ये है बिलासपुर में। हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान एम्स की आधारशिला रखी प्रधानमंत्री ने? बिलासपुर में। बहुत इंपॉर्टेंट है। हिमाचल प्रदेश में एम्स कहाँ खुलने जा रहा है? बिलासपुर में। अगला देखते हैं, तीन अक्टूबर 2017 को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी वर्ग के व्यक्तियों की पुत्रियों के विवाह हेतु समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत कौन सी योजना संचालित करने का निर्णय लिया? मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना। गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी वर्ग के व्यक्तियों की पुत्रियों के विवाह हेतु समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कौन सी योजना शुरू की? मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना। अगला देखते हैं, तीन अक्टूबर 2017 को भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष दीपक कुमार के, दीपक कुमार ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो ये है P M I S, project monitoring information system. ये राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? ये है प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम। और ये भी पूछा जा सकता है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का अध्यक्ष कौन है? दीपक कुमार। इन्होंने मोबाइल ऐप लॉन्च किया। मोबाइल ऐप का नाम क्या है? Project monitoring information system. अगला देखते हैं, प्रथम बिम्सटेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2017 किस देश में संपन्न हुआ? तो ये भारत में। प्रथम बिम्सटेक आपदा प्रबंधन अभ्यास 2017 किस देश में संपन्न हुआ? तो ये भारत में। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं 2 अक्टूबर 2017 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किस प्रथा की समाप्ति हेतु व्यापक जन जागरण अभियान का शुभारंभ किया गया? ये है बाल विवाह एवं दहेज प्रथा। 2 अक्टूबर 2017 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा किस प्रथा की समाप्ति हेतु व्यापक जन जागरण अभियान का शुभारंभ किया गया? तो बाल विवाह एवं दहेज प्रथा। ये आप अगर दो से तीन बार सारा, दो से तीन बार वीडियो देखेंगे, डेफिनेटली आप पूरा मेमोराइज कर जाएंगे और आने वाले एग्जाम में ये हंड्रेड परसेंट आप सही कर लेंगे। अगला देखते हैं, 2 अक्टूबर 2017 को कर्नाटक सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में गर्भवती महिलाओं एवं स्तनपान कराने वाली महिलाओं की पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु कौन सी योजना शुरू की गई? मथरु पूर्णा योजना। कर्नाटक सरकार ने गर्भवती महिलाओं के लिए और जो बच्चों को दूध पिलाती हैं उनके लिए पोषण संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मथुरु पूर्णा योजना शुरू की है। अब पूछा जाएगा कि मथुरु पूर्णा योजना कौन सी सरकार ने किया है? तो ये कर्नाटका सरकार ने शुरू किया है। अगला देखते हैं, 4 अक्टूबर 2017 को केंद्र सरकार द्वारा नमामि गंगे कार्यक्रम के अंतर्गत कछुआ शरणस्थली कहाँ विकसित करने को मंजूरी प्रदान की गई? तो ये इलाहाबाद में। इलाहाबाद में कछुआ शरण स्थली कहाँ विकसित करने को मंजूरी प्रदान की गई? ये है इलाहाबाद में। अगला देखते हैं, स्वच्छ आंध्र मिशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो पीवी सिंधु को। स्वच्छ आंध्र मिशन का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? पीवी सिंधु को। अगला देखते हैं, Miss India world wide, Miss India world wide 2017 का खिताब किसने जीता? तो ये है मधु वल्ली। मधु वल्ली जो है मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2017 का खिताब किसने जीता? तो ये है मधु वल्ली है। और मिस वर्ल्ड का भी आ गया है, ये मानुषी छिल्लर जी भारत की हैं, हरियाणा की रहने वाली हैं। ये तो है मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड, ये है मधु वल्ली। और मिस वर्ल्ड किसे 2017 कौन है? ये मानुषी छिल्लर है, ये हरियाणा से बिलोंग करती हैं, भारत की ही रहने वाली। अगला देखते हैं, 2 अक्टूबर 2017 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत अन्य पिछड़े वर्गों वर्गों के उपवर्गीकरण के लिए पाँच सदस्यीय आयोग का गठन किया। इस आयोग का अध्यक्ष कौन है? इस अध्यक्ष आयोग के अध्यक्ष न्यायमूर्ति सेवानिवृत्त हैं जी रोहिणी। ये है 2 अक्टूबर 2017 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संविधान के अनुच्छेद 340 के तहत अन्य पिछड़े वर्गों के उपवर्गीकरण के लिए पाँच सदस्यीय आयोग का गठन किया। इस आयोग का अध्यक्ष कौन है? न्यायमूर्ति रिटायर्ड न्यायमूर्ति हैं जी रोहिणी। बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये अपनी रिपोर्ट जो है दिसंबर महीने में सबमिट करने जा रहा है भारत सरकार को। अगला देखते हैं, सितंबर अक्टूबर 2017 में संपन्न भारत भारत ऑस्ट्रेलिया एक दिवसीय क्रिकेट श्रृंखला में प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया? हार्दिक पांड्या को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सितंबर अक्टूबर 2017 में संपन्न भारतीय ऑस्ट्रेलिया एक दिवसीय क्रिकेट श्रृंखला में प्लेयर ऑफ द सीरीज किसे चुना गया? हार्दिक पांड्या को। अगला देखते हैं, 2 अक्टूबर 2017 को किस मंत्रालय को स्वच्छता पखवाड़े जो 1 से 15 फरवरी 2017 तक चला था के दौरान उत्कृष्ट योगदान हेतु पुरस्कृत किया गया? स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को। बहुत इंपॉर्टेंट है। 2 अक्टूबर 2017 को किस मंत्रालय को स्वच्छता पखवाड़े जो एक से एक फरवरी से 15 फरवरी 2017 तक चला था के दौरान उत्कृष्ट योगदान हेतु पुरस्कृत किया गया था? तो ये है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण कल्याण मंत्रालय को। अगला देखते हैं, सितंबर 2017 में ब्रिटिश संसद में ग्लोबल डाइवर्सिटी अवार्ड 2017 से किसे सम्मानित किया गया? तो यह है सलमान खान को। ब्रिटिश संसद ब्रिटिश संसद में ग्लोबल डाइवर्सिटी अवार्ड 2017 में किसे सम्मानित किया गया? तो ये सलमान खान को जो है सम्मानित किया गया। अगला देखते हैं, 28 सितंबर 2017 को भारतीय सेना और जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय के बीच किस संदर्भ में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो ये है शैक्षणिक एवं तकनीकी सहयोग और सेना के जवानों की प्रगति के संबंध में। ये है 28 सितंबर 2017 को भारतीय सेना और जामिया मिलिया इस्लामिया विश्वविद्यालय, जो कि ये दिल्ली में है, के बीच किस संदर्भ में एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? यह शैक्षणिक एवं तकनीकी सहयोग और सेना के जवानों की प्रगति के संबंध में। अगला देखते हैं, 26 सितंबर 2017 को एशियाई विकास बैंक द्वारा जारी एशियन डेवलपमेंट आउटलुक 2017 के अद्यतन में वर्ष 2017 में भारत की विकास दर को पूर्व अनुमानित 7.4 प्रतिशत से घटाकर कितना प्रतिशत कर दिया गया? तो ये सात प्रतिशत। सात प्रतिशत दो हज़ार सोलह में ये बोला था सात दशमलव चार भारत की विकास दर होगी, लेकिन एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट 2017 जो एशियाई विकास बैंक जारी करता है, उसमें भारत की विकास दर को सात प्रतिशत बताया है। अगला देखते हैं 27 सितंबर 2017 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक रिपोर्ट 2017-18 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? तो चालीसवां फोर्टियथ पोजीशन है आउट ऑफ 137 कंट्री। एक सौ सैंतीस कंट्रीज में चालीस चालीसवां स्थान है भारत का वैश्विक प्रतिस्पर्धा रिपोर्ट में। और ये कौन जारी करता है? विश्व आर्थिक मंच जारी करता है। अगला देखते हैं, अगला है 26 सितंबर 2017 को, 26 सितंबर 2017 को पश्चिमी नौसेना के flag officer commanding in chief vice admiral Girish Luthra ने नौसेना डॉकयार्ड मुंबई में किस water jet fast attack craft को भारतीय नौसेना में शामिल किया? ये है आईएनएस तरासा, बहुत इंपॉर्टेंट है। 26 सितंबर 2017 को पश्चिमी नौसेना के flag officer commanding in chief vice admiral Girish Luthra ने नौसेना डॉकयार्ड मुंबई में किस water jet fast attack craft का भारतीय नौसेना में शामिल किया? तो ये है आईएनएस तरस, तरासा, इंपॉर्टेंट है। अगला देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में प्रधानमंत्री बिजली हर घर योजना सौभाग्य का शुभारंभ कब किया? 25 सितंबर 2017 को। बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री बिजली हर घर योजना का नाम क्या है? सौभाग्य योजना। और इसकी शुरुआत कब की गई? 25 सितंबर 2017 को। अगला देखते हैं 25 सितंबर 2017 को राष्ट्रव्यापी अभियान स्वच्छता ही सेवा के तहत श्रीनगर नग, श्रीनगर नगर निगम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो ये है 18 वर्षीय बिलाल डार को। यह 25 सितंबर 2017 को राष्ट्रव्यापी अभियान स्वच्छता ही सेवा के तहत श्रीनगर नगर निगम का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया? तो ये 18 वर्षीय बिलाल डार को। अगला देखते हैं, सितंबर 2017 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच किसे नियुक्त किया गया है? तो ये है सिजोड मारिजने। सिजोड मारिजने। भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच कौन है? सिजोड मारिजने। इसको देख लीजिए, इसको याद कर लीजिए। अगला है 25 सितंबर 2017 को किसकी अध्यक्षता में प्रधानमंत्री से संबद्ध आर्थिक सलाहकार परिषद का गठन किया गया? तो ये है डॉक्टर विवेक देबराय की अध्यक्षता में। ये अभी क्वेश्चन किसी एग्जाम में पूछा गया था, आर्थिक सलाहकार परिषद का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? डॉक्टर विवेक देबराय की अध्यक्षता में। आइए आगे देखते हैं। 18 सितंबर 2017, 18 सितंबर 2017 को किसने सिंगापुर की पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में पदभार ग्रहण किया? तो यह है हलीमा याकूब। पहली महिला राष्ट्रपति, सिंगापुर की पहला पहली महिला राष्ट्रपति के रूप में पदभार पदभार ग्रहण कौन किया? तो ये है हलीमा याकूब। अगला देखते हैं तेरह सितंबर तेरह सितंबर 2017 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक मानव पूंजी रिपोर्ट 2017 में भारत का कौन सा स्थान है? भारत का 103वां स्थान है, 103 आउट ऑफ 130 कंट्रीज। 13 सितंबर 2017 को विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक मानव पूंजी रिपोर्ट 2017 में भारत का कौन सी रैंक है? 103, 130 कंट्रीज में से वैश्विक मानव पूंजी रिपोर्ट में 103, याद रखिए अच्छे से। अगला देखते हैं 22 सितंबर 2017 को एनएसडीसी ने भारत में कौशल विकास के लिए किस विदेशी विश्वविद्यालय से समझौता किया है? तो यह है डेकिन विश्वविद्यालय ऑस्ट्रेलिया के साथ।
एनएसडीसी ने भारत में कौशल विकास के लिए किस विदेशी विश्वविद्यालय से समझौता किया? तो यह है डेकिन विश्वविद्यालय, ऑस्ट्रेलिया। अभी शायद थोड़ा बोरिंग लगेगा, लेकिन आप इसको दो तीन बार अगर वीडियो देखेंगे तो इसको, इसमें सब कुछ याद कर सकते हैं, अच्छे से मेमोराइज हो जाएगा और गलत होने के चांस नहीं रह जाएंगे। अगला देखते हैं, तेरह सितंबर 2017 को संयुक्त राष्ट्र द्वारा वित्तीय समावेशन सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। संयुक्त राष्ट्र द्वारा वित्तीय समावेशन सम्मेलन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। अगला देखते हैं, 20 सितंबर 2017 को पहली पेंशन अदालत का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। 20 सितंबर 2017 को पहली पेंशन अदालत का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो नई दिल्ली में। आगे देखते हैं अगला, 8 सितंबर 2017 को वर्ष 2017 के यूएनएचसीआर नॉनसेन शरणार्थी पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा किसे की गई? तो ये है जैनाह मुस्तफ़ा, नाइजीरिया के हैं। आठ सितंबर दो हज़ार आठ सितंबर 2017 को 2017 के यूएनएचसीआर नॉनसेन शरणार्थी पुरस्कार प्रदान करने की घोषणा की गई। तो ये यूएनएचसीआर अवार्ड जो है किसको दिया गया 2017? जैनाह मुस्तफ़ा, ये कहाँ के हैं? नाइजीरिया के हैं। अगला देखते हैं, सितंबर 2017 में छब्बीसवें नीरजा भनोत पुरस्कार से किसे पुरस्कृत किया गया? तो ये डॉक्टर सरोजनी अग्रवाल को। इंपॉर्टेंट है, छब्बीसवें नीरजा भनोत पुरस्कार से किसे पुरस्कृत किया गया? तो यह है डॉक्टर सरोजनी अग्रवाल को। अब इसमें हमने एक ये क्वेश्चन अटैच कर दिया, अभी इसमें पीछे आया भी था। अक्टूबर 2017 में शांति पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो आई कैन को। आई कैन की फुल फॉर्म क्या है? International campaign to abolish nuclear weapons. इसका मुख्यालय कहाँ पे है? आईसीएन का मुख्यालय कहाँ पे है? जिनेवा में है। अब इसके, इस वीडियो के बारे में आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। आप लोगों की कोई अगर शिकायत है तो आप उसको लिख सकते हैं, हम अगले वीडियो में उसको सुधार करेंगे। और जिस टॉपिक पे आप लोगों को वीडियो चाहिए या ऐसे ही चलने दे जैसे हम अपलोड कर रहे हैं, अभी हम करंट अफेयर्स की वीडियो भी अपलोड करेंगे थोड़ी देर में। हम डेली करंट अफेयर्स अपलोड करते हैं, तो आप देखते रहिए। एग्ज़ाम के एग्ज़ाम के टाइम में आपको बहुत ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं होगी। आप इसको अगर नोट डाउन करेंगे, इसका रिवीजन कर लेंगे तो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।